Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एनटीए ने आंसर की challenge और ओमार challenge के लिए समय सीमा निर्धारित कर दी है, यानी क्लोजिंग डेट इसकी दे दी है और वो क्लोजिंग डेट बिल्कुल ही नियर बाई है, यानी कि इन्होंने थर्टी फर्स्ट से लेकर second सितंबर ट्वेंटी टू तक ये डेट दी है। तो आपको पता है थर्टी फर्स्ट अगस्त तो निकल चुका है, अभी दो ही दिन का समय बचेगा आपके लिए, फर्स्ट और second सितंबर 22 को। यानी कि आंसर अगर आपको challenge करना है या ओएमआर सीट challenge करनी है तो इन दो दिनों में ही आपको करना है, ज़्यादा समय नहीं दिया गया है। तो अगर आप चाह रहे हैं कि ये आंसर आपने आंसर की challenge करना है या ओएमआर challenge करना है तो कल के दिन में ही कर दें, परसों का वेट ना करें इसमें, क्योंकि हो सकता है सर्वर में बाद में कोई प्रॉब्लम हो, उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम आए। अब इसमें आंसर की कैसे challenge करना है और जो ओएमआर सीट है वो कैसे challenge करना है, इसके बारे में मैं ऑलरेडी एक वीडियो, डिटेल्ड वीडियो 10-15 दिन पहले बना चुका हूँ। फिर भी मैं एक इसका डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा कि कैसे कैसे आपने इसको challenge करना है। अभी मेन बात हमारे दिमाग में ये आती है कि हमें कौन-कौन से question को challenge करना है। तो देखो, मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले जो challenge करने वाला question है वो फिजिक्स का है। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी वाला जो फिजिक्स का question है वो challenge करने वाला है, आप उसको challenge कर सकते हैं। इसके बाद बायोलॉजी का भी question है जो स्टेटमेंट वाला है, उसमें वास्कुलर बंडल वाला है, उसको भी आप challenge कर सकते हैं। और आप सोचते हैं अगर किसी का एटीपी वाला question भी गलत हुआ है तो उसमें दो ऑप्शन हो सकते हैं, तो एटीपी वाले question को भी बायोलॉजी वाले question को आप challenge कर सकते हैं इसमें। तो ये आपके ऊपर है कौन-कौन से question को आपने challenge करना है। जो challenge करने की fees है वो टू हंड्रेड रुपीज़ है और वो नॉन रिफंडेबल है, यानी कि किसी भी कंडीशन वो रिफंड नहीं होगी। और ये जो डेट है इसकी second सितंबर मैंने बता दिया, रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। अब इसमें क्या होगा कि जैसे ही आप challenge करेंगे, आंसर को challenge करेंगे, किसी भी question के आंसर को challenge करेंगे, तो एनटीए के एक्सपर्ट टीम द्वारा उसको रिव्यू किया जाएगा, एक्सपर्ट पैनल द्वारा उसको वेरीफाई किया जाएगा सब्जेक्ट एक्सपर्ट द्वारा, और उसके बाद में अगर वो सही पाया जाता है तो एक फाइनल आंसर की जारी की जाएगी जो result से टू थ्री आवर्स पहले ही की जाती है। और उसमें जो आंसर है एनटीए ने उसको माना है, सही माना है, वो उसमें रिवाइज्ड करके रिवाइज्ड आंसर की फाइनल आंसर की जारी की जाएगी। तो इसमें अगर आपको भी challenge करना है, आप सोच रहे हैं कि किसी question का आंसर गलत है तो टू हंड्रेड रुपीज़ पर question के होंगे। आप challenge करना चाहें तो इसको कर सकते हैं। टाइमिंग बिल्कुल ही लिमिटेड है, यानी कि second सितंबर तक आपको challenge करना है इसको। अभी कैसे challenge करना है ओएमआर को और इसको, वो मैं इसका डिटेल्ड वीडियो नेक्स्ट में अपलोड कर दूंगा, तो आप देख के वैसे challenge कर सकते हैं। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।